हेलो बच्चों तो बच्चों हम लोग पढ़ रहे थे अपनी क्लास टेंथ एनसीईआरटी साइंस का chapter number two acid base and salt. तो एसिड और बेस हम लोग कवर कर चुके हैं और सॉल्ट्स हमने स्टार्ट कर दिया था ना टॉपिक और सॉल्ट्स में हमने पढ़ा था कॉमन सॉल्ट, है ना? कुछ सॉल्ट हमने पढ़ लिए जिसमें एक पढ़ा था हमने कॉमन सॉल्ट और कॉमन सॉल्ट में हमने आ, ये पढ़ा था कि उसका जो केमिकल नेम होता है वो होता है N sodium chloride और केमिकल फॉर्मूला होता है इसका NaCl बनता किससे है? सोडियम सॉरी बनता किससे है? सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड। ये लेबोरेटरीज़ की प्रिपरेशन होती थी और साथ में हमने ये भी पढ़ा था कि जब लार्ज स्केल में हमें कॉमन सॉल्ट को प्रोड्यूस करना हो तो या तो हम यूज़ करेंगे सी वाटर, है ना? या तो यूज़ करेंगे सी वाटर या फिर हम यूज़ करेंगे रॉक सॉल्ट। और ये दोनों ही मैंने आपको समझाए थे पिछली बार और ये भी बोला था साथ में कि वन मार्क्स में या टू मार्क्स में बोर्ड एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि कॉमन सॉल्ट को रॉक सॉल्ट क्यों बोला जाता है। और उसके बाद हमने ये भी देखा था कि कॉमन सॉल्ट की अपने आ, हमारे फ्रीडम फाइटिंग में यूज़ था दांडी मार्च में कि गांधी जी ने जब दांडी मार्च किया था, नमक सत्याग्रह कहते हैं जिसे, है ना? तो वन मार्क में ये भी बोर्ड बोर्ड एग्जाम में एक बार पूछा जा चुका है, तो ये चीज़ आप सबको पता होनी चाहिए। उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि कॉमन सॉल्ट को हम कुछ सॉल्ट्स बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि bleaching powder, caustic soda, washing soda, baking soda, ठीक है। तो उसमें भी हम लोगों ने कॉस्टिक सोडा पढ़ लिया और कॉस्टिक सोडा होता क्या है? सोडियम हाइड्रोक्साइड ही होता है, ओके। और एक हमने पढ़ा था क्या? ब्लीचिंग पाउडर। अगर ब्लीचिंग पाउडर आपको याद हो तो हम लोगों ने पढ़ा था C A O C L two, calcium oxychloride. और मैंने आपको साथ ही साथ ये भी बताया था कि जब भी आप कोई भी सॉल्ट पढ़ रहे हैं तो पांच चीज़ों पे बहुत अच्छे से फोकस करना, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है पाँच नंबर में डायरेक्ट पूछा जाता है सॉल्ट्स के ऊपर। और कैसे पूछा जाता है बता देता हूँ कि अगर कोई सॉल्ट आपको पता है, कोई भी सॉल्ट आपको गिवन है, तो आपको कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए, जैसे कि सबसे पहला आपको उसका कॉमन नेम पता होना चाहिए, कॉमन नेम, ओके। उसके बाद आपको उसका केमिकल नेम पता होना चाहिए, फिर उसका केमिकल फॉर्मूला पता होना चाहिए, और उसकी प्रिपरेशन कैसे की जाती है लेबोरेटरी में आपको ये पता होना चाहिए, और साथ ही साथ एटलीस्ट आपको उसके दो से तीन यूजेस पता होने चाहिए। पाँच नंबर में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। मैं आपको बार बार यही बात दोहरा रहा हूँ कि कहीं ऐसा ना हो कि आप मतलब कोई अपनी छोटी गलती की वजह से कि सर हमें बाकी चीज़ें तो पता थी लेकिन हम उसका केमिकल नेम भूल गए थे या हम उसकी प्रिपरेशन भूल गए थे। प्रिपरेशन मतलब केमिकल रिएक्शन, है ना? तो ये सब आपको पता होना चाहिए। तो ब्लीचिंग पाउडर हम लोगों ने कर लिया था लास्ट लेक्चर में। आज हम करने वाले हैं बेकिंग सोडा।
और ये नाम आप लोगों ने सुना भी होगा कि जो बेकिंग सोडा होता है किचन में यूज़ किया जाता है, खाने में काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है। और बेकिंग सोडा को यूज़ करते हैं किचन के अंदर for making tasty crispy pakoras etcetera, ठीक है, कुछ मतलब करारापन लाने के लिए। और कई बार इसको फास्टर कुकिंग के लिए भी यूज़ किया जाता है ताकि खाना जल्दी पक जाए। और बेकिंग सोडा का जो केमिकल नेम होता है वो होता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, और इसका जो केमिकल फॉर्मूला होता है वो होता है N A H C O three. तो ये बात हमें पता लग गई कि बेकिंग सोडा क्या है, कॉमन नेम है, केमिकल नेम क्या है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, और केमिकल फॉर्मूला क्या हो गया N A H C O three, कि ये हमारे पास एक मेटल कार्बोनेट होता है। उसके बाद ये इसकी प्रिपरेशन है कि जैसे हमने पढ़ा था कि जो सोडियम क्लोराइड है, कॉमन सॉल्ट यूज़ किया जाता है बेकिंग सोडा बनाने में, तो जब कॉमन सॉल्ट मतलब सोडियम क्लोराइड की रिएक्शन अमोनिया, वाटर और सी ओ टू के साथ कराई जाती है तो ये हमें देता है अमोनियम क्लोराइड और साथ में देता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, बेकिंग सोडा बोल रहे हैं। और ये एक mild non corrosive basic salt होता है, बेसिक सॉल्ट। अगर आपको याद हो तो पिछले लेक्चर्स में मैंने बताया था कि बेसिक सॉल्ट का मतलब क्या होता है, कि जो स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से मिलकर बना होता है। तो जो मेटल कार्बोनेट या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट हैं, ये बेसिक सॉल्ट होते हैं जिसको स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड से मिला के बनाया जाता है। तो फिलहाल बात करते हैं कि ये हमारे पास क्या है, नॉन कोरोजिव है। और कोरोजन आपको पता होगा फर्स्ट चैप्टर में हम लोगों ने किया था, अगर नहीं है याद तो आप एक बार वो वीडियो देख लीजिएगा जाके, अपनी एनसीईआरटी को भी आप रेफर कर सकते हैं। तो जो कोरोजन नहीं करता, जो कोरोजिव नहीं होता, उसे नॉन कोरोजिव बोला जाता है। तो बेकिंग सोडा जो है वो कोरोजन क्रिएट नहीं करता, नॉन कोरोजिव होता है और बेसिक सॉल्ट है। और अगर आप खाना पका रहे हैं और आप बेकिंग सोडा का यूज़ कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप उसको हीट कर रहे होंगे। तो अगर आप सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को हीट करते हैं तो ये ब्रेक हो जाता है सोडियम कार्बोनेट, वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड में। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जब आप सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट को हीट करेंगे तो ये डीकम्पोज हो जाएगा sodium carbonate, water and carbon dioxide के अंदर। और अब हमारे पास है यूजेस, क्योंकि चार पार्ट हम लोगों ने पढ़ लिए। पहला क्या, जैसे मैंने बोला था कोई भी सॉल्ट होता है आपको पाँच चीज़ों पे फोकस करनी है, कॉमन नेम, केमिकल नेम, उसका केमिकल फार्मूला, उसकी प्रिपरेशन और साथ में उसके यूजेस। तो सबसे पहला जो यूज़ <clears throat> इसका आता है कि हम इसको यूज़ कर रहे हैं एज ए बेकिंग पाउडर। लेकिन एक बात आती है कि सर बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर में क्या डिफरेंस होता है। तो बेकिंग पाउडर यूज़ किया जाता है किसी भी चीज़ को फ्लफ़ी बनाने के लिए, उसको स्पंजी बनाने के लिए, ठीक है, सॉफ्ट एंड स्पंजी बनाने के लिए। तो फिर से वही क्वेश्चन आता है कि सर बेकिंग, बेकिंग सोडा को या मतलब बेकिंग पाउडर को आ, ये स्पंजी कैसे बना रहा है, किसी भी फूड को स्पंजी कैसे बना रहा है। तो होता क्या है कि अगर आपको याद हो थोड़ा सा कि हमने एक रिएक्शन पढ़ी थी कि जब भी मेटल कार्बोनेट या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अगर आप किसी एसिड को रिएक्ट करा रहे हैं तो वो हमें देता है सॉल्ट साथ में क्या देता है वाटर, और साथ में क्या देता है कार्बन डाइऑक्साइड। तो बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर में ये डिफरेंस होता है कि बेकिंग सोडा होता है हमारे पास सीधा सीधा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, लेकिन जो बेकिंग पाउडर होता है वो मिक्सचर होता है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट और किसी वीक एसिड का, किसी वीक एसिड का, ठीक है, सच एज टार्टरिक एसिड। तो ये डिफरेंस आप याद रखिएगा कि बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर में क्या डिफरेंस होता है, ये आपको पता होना चाहिए, एक नंबर में पूछा जा सकता है, ठीक है, और शायद क्वेश्चन आया भी हो तो मुझे याद नहीं है। तो आ, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट हमारे पास होता है बेकिंग सोडा, और बेकिंग पाउडर होता है mixture of weak acid and sodium hydrogen carbonate, मतलब बेकिंग सोडा का। तो for making baking powder which is a mixture of baking soda and a mild edible, edible का मतलब होता है जो खाने लायक होता है, है ना। ऐसा तो नहीं है ना कि आप मतलब किसी भी एसिड को खा लेंगे, H C L strong acid होता है उसको नहीं खाया जा सकता। तो टार्टरिक एसिड या ऑक्सैलिक एसिड या आपको आ, याद हो तो मैलिक एसिड, या हमने कुछ एसिड पढ़े थे जो ऑर्गेनिक एसिड होते हैं, जो प्लांट्स में मिलते हैं, है ना। तो ये हमारे पास एडिबल एसिड होते हैं जिसको हम खा सकते हैं, इनफैक्ट खाते भी हैं। और <clears throat> ये हमने मिक्सचर बना दिया, तो मिक्सचर बनाते के साथ ही हमारे पास तैयार हो गया बेकिंग पाउडर। और जब आप इसको मतलब किसी चीज़ में घोलते हैं, डाइल्यूट करते हैं, तो ये रिएक्ट करता है। और एसिड में आप सभी को पता होता है एसिड की प्रॉपर्टी होती है हाइड्रोजन आयन की वजह से। तो जब ये हाइड्रोजन आयन एसिड के अंदर जो प्रेजेंट होता है वो जब इस बेकिंग सोडा के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या प्रोड्यूस करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करेगा। और यही कार्बन डाइऑक्साइड रेस्पॉन्सिबल होता है <clears throat> किसी भी मतलब फूड को जिसको आप मतलब स्पंजी बनाना चाहते हैं तो उसको सॉफ्ट और स्पंजी बनाने के लिए, जैसे आप केक या फिर जैसे यहाँ पे एग्जांपल लिखा हुआ है ब्रेड और केक, है ना, तो इसको स्पंजी बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड मतलब ये आप बेकिंग पाउडर यूज़ करते हैं। कि होता क्या है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रोड्यूस हो रही है वो उस फूड में ट्रैप हो जाती है, ठीक है, वो उस फूड में ट्रैप हो जाती है, तो वो फूड में ट्रैप हो जाने की वजह से वो उसको स्पंजी बना देती है। एक सिंपल सा यही रीज़न होता है इसका। तो ये हमारे पास पहला यूज़ था। उसके बाद अगला यूज़ हमारे पास है कि sodium hydrogen carbonate is also an ingredient in an antacid. अगर आपको याद हो तो हमने इस चैप्टर की स्टार्टिंग में किया था कि इनडाइजेशन की वजह से खाना जब नहीं पचता है या फिर मतलब कह सकते हो एसिडिटी होती है बहुत ज़्यादा, और एसिडिटी का मतलब होता है कि जब हमारा स्टमक बहुत ज़्यादा अमाउंट के अंदर एसिड, स्पेशली बोला जाए एच सी एल रिलीज़ करता है, तो, तो एच सी एल को अगर आपको काउंटर करना है तो आपको डेफिनेटली मतलब न्यूट्रल करने के लिए उसको बेस ऐड करना पड़ेगा, है ना। कि अगर आपको एसिड को न्यूट्रल करना है, अगर आप एसिड को न्यूट्रल करना चाहते हैं तो आपको उसके अंदर बेस ऐड करना होगा। और अभी हमने पढ़ा कि जो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होता है वो बेसिक सॉल्ट होता है, ठीक है, मतलब बेसिक नेचर इसका होता है। तो हम यूज़ करते हैं बेकिंग सोडा को एज एन एंटासिड, मतलब एंटी एसिड, मतलब बेस की तरह हम इसको यूज़ करते हैं। तो ये बेस मतलब बेकिंग सोडा उस एसिड के साथ रिएक्ट करके जो हमारे स्टमक में रिलीज़ हो रहा है उसको न्यूट्रलाइज कर देता है और हमें काफ़ी रिलीफ देता है। ओके, और आप इसको फायर एक्सटिंग्विशर में भी यूज़ कर सकते हैं। सोडा एसिड है ना, इसने क्या यूज़ करा है, सोडा एसिड वर्ड यूज़ करा है। तो सोडा एसिड क्यों यूज़ करा है मैं बता देता हूँ कि अभी जैसे हमने बोला कि जो N A H C O three है, मतलब आपका जो बेकिंग सोडा है, ये जब एसिड के साथ रिएक्ट करेगा तो हमें क्या देगा, सी ओ टू देगा, वाटर देगा और साथ में सॉल्ट देगा, है ना। तो सी ओ टू क्या होता है, आ, फायर को बुझाता है, ये प्रमोट नहीं करता, ये आ, मतलब आग को बुझाता है, है ना। तो आ, इस वजह से क्या करते हैं कि जो फायर एक्सटिंग्विशर आते हैं उसके अंदर सोडा और एसिड की जब रिएक्शन होती है तो ज़्यादा अमाउंट में सी ओ टू निकलती है उसमें से, और सी ओ टू क्या करता है, आग को बुझाने का काम करता है। इस वजह से हम ये कह सकते हैं कि जो बेकिंग सोडा है हम उसको फायर एक्सटिंग्विशर में यूज़ कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं <clears throat> कि हम ऐसा नहीं कि सिर्फ बेकिंग सोडा का यूज़ करते हैं, उसके अंदर भी क्या होता है, सोडा और एसिड का मिक्सचर होता है, और जैसे उनकी रिएक्शन होती है सी ओ टू प्रोड्यूस होती है, सी ओ टू एक्सटिंग्विशर में से बाहर निकलती है, और जैसी वो आग के ऊपर जाएगी तो आग बुझ जाएगी। ओके, और अगला टॉपिक हमारे पास है वॉशिंग सोडा। तो वॉशिंग सोडा का ये हमारे पास है केमिकल फार्मूला, और इसको बोला जाता है सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। इसको बोला जाता है सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट, डेकाहाइड्रेट। तो सोडियम कार्बोनेट तो आप सबको समझ में आ रहा होगा, N A two C O three है। डेकाहाइड्रेट का मतलब होता है, हाइड्रेट मतलब होता है वाटर मॉलिक्यूल, और डेका मतलब होता है टेन। ओके, जैसे आप लोगों ने सुना होगा tri quad penta hexa octa इस तरह से, तो डेका का मतलब होता है टेन। तो वॉशिंग सोडा का जो मतलब वॉशिंग सोडा हमारे पास क्या हो गया, कॉमन नेम हो गया। ओके, और इसका केमिकल फॉर्मूला हो गया N A two C O three dot ten H two O, और इसका जो केमिकल नेम होता है वो होता है सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। अब तीन चीज़ें हमने कर ली, जैसे हमने बोला था कि हमें पांच चीज़ें पता होनी चाहिए। पहला कौन सा उसका कॉमन नेम, दूसरा उसका केमिकल नेम, तीसरा कौन सा उसका केमिकल फार्मूला। तो कॉमन नेम पता लग गया, केमिकल फार्मूला पता लग गया, chemical name sodium carbonate decahydrate होता है। और सोडियम कार्बोनेट ऑब्टेन किया जाता है जब हम बेकिंग सोडा को हीट करते हैं। अगर आपको याद हो तो हमने अभी रिएक्शन की थी कि जब हम बेकिंग सोडा को हीट करते हैं तो हमें क्या मिल रहा है, सोडियम कार्बोनेट मिल रहा है। ओके, तो सोडियम कार्बोनेट मिल गया और उसके बाद हम इसको रिक्रिस्टलाइज कर देते हैं। मतलब रिक्रिस्टलाइजेशन का मतलब क्या होता है कि हम उसके अंदर fix amount of water molecule present मतलब ऐड करा रहे हैं। ओके मतलब ये नहीं कि हम मतलब पूरा का पूरा पानी घोल दिया, उसको गीला कर दिया कि सर लो तैयार हो गया हमारा वॉशिंग सोडा, नहीं। हमें fix amount of water content मतलब वाटर मॉलिक्यूल ऐड करना होता है इस N A two C O three में। तो सीधी सी बात है, हमें कितने मॉलिक्यूल चाहिए? टेन मॉलिक्यूल चाहिए। क्योंकि जब हमने N A H C O three को हीट किया था तो हमें मिल रहा था N A two C O three, साथ में मिल रहा था एच टू ओ और साथ में मिल रहा था सी ओ टू। ओके, तो ये जो N A two C O three है, अब हमें इसमें ऐड कराना है टेन मॉलिक्यूल ऑफ वाटर, और ये अब हमें क्या मिल, आ, क्या मिल गया? वॉशिंग सोडा मिल गया। तो ये होती है इसकी प्रिपरेशन कि पहले हम क्या करेंगे, बेकिंग सोडा को हीट करेंगे, जिससे हमें क्या मिलेगा? सोडियम कार्बोनेट मिलेगा। और फिर हम क्या करेंगे, सोडियम कार्बोनेट को रिक्रिस्टलाइज कराएँगे, मतलब इसके अंदर हम fix amount of water molecule add कराएँगे। और कितने वाटर मॉलिक्यूल ऐड कराने होते हैं? टेन मॉलिक्यूल ऐड कराने होते हैं। ठीक है, तो ये दो रिएक्शन इसकी मेकिंग के अंदर, प्रिपरेशन के अंदर लिख के आनी है। उसके बाद हमारे पास आता है last uses of washing soda. तो ऑब्वियस है वॉशिंग सोडा आप यूज़ कर रहे हैं फॉर क्लीनिंग एजेंट। ओके, कि आप क्लींजिंग पर्पस के लिए यूज़ करते हैं इन डोमेस्टिक, मतलब डोमेस्टिक पर्पस में आप इसको यूज़ कर रहे हैं एज ए क्लींजिंग एजेंट। और उसके बाद जो वॉशिंग सोडा है वाटर की परमानेंट हार्डनेस को रिमूव करने के लिए भी यूज़ होता है। अगर आपको याद हो तो वाटर भी हमने पढ़ा है कि दो तरह के होते हैं, कि एक होता है हार्ड वाटर, एक होता है सॉफ्ट वाटर। और इसकी पहचान ऐसे की जाती है कि जब भी आप कोई डिटर्जेंट मिलाते हैं सॉफ्ट वाटर और हार्ड वाटर के अंदर, तो सॉफ्ट वाटर क्या करता है, सॉरी सोप मिलाते हैं, तो सॉफ्ट वाटर क्या करता है, सोप के साथ फोम प्रोड्यूस करता है, झाग कहते हैं जिसको। लेकिन हार्ड वाटर सोप के साथ आ, आ, फोम झाग प्रोड्यूस नहीं करता ज़्यादा अमाउंट के अंदर। ठीक है, तो हार्ड वाटर ज़्यादा झाग नहीं बनाता और हार्ड वाटर जो है अच्छे से क्लीनिंग भी नहीं करता। जैसे कपड़ों में यूज़ करते हैं तो बोला जाता है कि सॉफ्ट वाटर हो तो अच्छी मतलब सफाई हो जाती है, लेकिन हार्ड वाटर से अच्छी सफाई नहीं होती। तो फिर क्या यूज़ होता है, वॉशिंग सोडा, कि जब आप वॉशिंग सोडा को हार्ड वाटर में मिक्स करते हैं तो हार्ड वाटर कन्वर्ट हो जाता है सॉफ्ट वाटर के अंदर, तो ये इसका यूज़ होता है। उसके बाद बोला manufacturing of sodium compound such as borax, कि वॉशिंग सोडा को बोरेक्स बनाने में यूज़ किया जा रहा है। तो बोरेक्स भी एक तरह का क्लींजिंग एजेंट होता है, ठीक है, कि आप इसको साफ़ सफाई के लिए, मतलब कोई दाग लग जाता है तो आप उसको मतलब यूज़ करते हैं साफ़ सफाई में। और सोडियम कार्बोनेट को यूज़ किया जाता है, मतलब वॉशिंग सोडा को यूज़ किया जा रहा है ग्लास, सोप और पेपर इंडस्ट्रीज़ के अंदर। ठीक है, कि आप इसको सोप एंड डिटर्जेंट बनाने में भी यूज़ कर रहे हैं, पेपर इंडस्ट्री में भी यूज़ कर रहे हैं। तो ये चार आपके पास यहाँ पे इसके यूजेज़ हैं। तो ये सारे के सारे ईजी हैं, आप मतलब ईजिली कर लेंगे इसको। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, bye bye.